Hello friend, welcome to computer learning channel on YouTube. आज की वीडियो में हम सीखेंगे Microsoft Edge ब्राउज़र के अंदर आप Internet Explorer का किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। तो डियर फ्रेंड, इस वीडियो के एंड तक आप पूरा देखें ताकि आप सही तरीके से इसका यूज़ करना सीख सकें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है डियर फ्रेंड, आपको अपना डेस्कटॉप या लैपटॉप स्टार्ट करना है। स्टार्ट करने के बाद आपको अपने डेस्कटॉप पर Microsoft Edge का आइकॉन दिखाई देता है, इस पर आपको क्लिक करना है, जिससे क्या होगा, आपका जो ब्राउज़र है वो ओपन हो जाता है। ओपन होने के बाद आपको सेटिंग में जाना है और सेटिंग में जाने के लिए आपको राइट साइड में यहाँ पर थ्री डॉट्स दिखाई देते हैं, यहाँ पर क्लिक करना है आपको। उसके बाद आपको जो सेटिंग ऑप्शन दिखाई देता है इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने से क्या होगा, आप सेटिंग मोड में आ जाएंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, लेफ्ट साइड में जहाँ पर डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र ऑप्शन दिखाई देता है उस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, राइट साइड में जहाँ पर लिखा रहता है allow site to be reloaded in Internet Explorer mode, उसके सामने आप देखेंगे पहले से डिफ़ॉल्ट रहता है, ठीक है। तो आप इसे ओपन करेंगे और यहाँ पर अलाउ सेट कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर जो ऐड ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे, ठीक है। उसके बाद आप चाहते हैं कि जो भी वेबसाइट Internet Explorer mode में ओपन हो उसका यूआरएल आपको टाइप कर देना है, ठीक है। तो एग्जांपल समझाने के लिए मैं यहाँ पर गूगल डॉट कॉम का यूआरएल टाइप कर देता हूँ और ऐड ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं, ठीक है। आप जितने चाहें उतना यूआरएल ऐड कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि जब भी आप Microsoft Edge ब्राउज़र ओपन करते हैं और अगर पार्टिकुलर यही वेबसाइट आप ओपन करते हैं इनका यूआरएल का यूज़ करके, तो वो internet explorer में ही ओपन होती है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, रीस्टार्ट पे क्लिक कर देना है, जिससे क्या होगा, आपका जो ब्राउज़र है ये एक बार क्लोज होकर फिर से ओपन हो जाता है। तो हम रीस्टार्ट पे क्लिक कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद आप चाहते कि डियर फ्रेंड आपके ब्राउज़र पर Internet Explorer का बटन भी दिखाई दे, जिसका यूज़ करके किसी भी टाइम आप किसी भी वेबसाइट को Internet Explorer mode में यूज़ कर सकें। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको लेफ्ट साइड में जहाँ पर अपीयरेंस वर्ड दिखाई दे रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद राइट साइड में आपको क्या करना है, थोड़ा स्क्रॉल करना है माउस के थ्रू और आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा Internet Explorer mode बटन। आप देखेंगे बाय डिफ़ॉल्ट ये पहले से एक्टिव नहीं रहता है, तो आपको इसे एक्टिव करने कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है डियर फ्रेंड, अपने एड्रेस बार में जो भी वेबसाइट आप यूज़ करना चाहते हैं उसको टाइप करेंगे। तो एग्जांपल के लिए हम यहाँ पर गूगल डॉट कॉम ही ओपन कर देते हैं और इंटर प्रेस कर देते हैं, ठीक है। तो ये हमारा गूगल डॉट कॉम की वेबसाइट ओपन हो चुकी है और ये जो वेबसाइट है डियर फ्रेंड हमारी Internet Explorer mode में ही ओपन हुई है, ठीक है। अगर हम कोई दूसरी वेबसाइट यहाँ पर टाइप करके ओपन करते हैं तो आप देखेंगे ये अभी एज के अंदर ओपन हुई है, ठीक है। और अगर आप चाहते कि इस वेबसाइट को आप Internet Explorer mode में यूज़ करना, तो राइट साइड में आप देखेंगे यहाँ पर Internet Explorer का बटन भी दिखाई दे रहा है, इस पर आप क्या करेंगे, क्लिक करेंगे, जिससे क्या होगा, आपके सामने लेफ्ट साइड में एक पॉपअप विंडो आएगी जिसमें open this page in compatibility view और open this page in Internet Explorer mode next time. आप क्या करेंगे, दोनों इन ऑप्शन को ऑन कर देंगे और डन पे क्लिक कर देंगे।
जिससे क्या होगा, ये पेज आपका Internet Explorer mode में भी ओपन हो जाएगा, ठीक है। उसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि इसी पेज को फिर से आप Microsoft Edge के अंदर ओपन करना, तो आप इस ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे, ओपन इन Microsoft Edge, ठीक है। तो ये फिर से पेज आपका जो है Microsoft Edge के अंदर ओपन हो जाएगा। और अगर आप दोबारा चाहते हैं कि इसी पेज को फिर से Internet Explorer mode में ओपन करना, तो फिर से आपको राइट, ठीक है, साइड में आपको जो Internet Explorer का बटन दिखाई देता है उस पर आपको क्लिक करना है, जिससे क्या होगा कि फिर से पेज आपका Internet Explorer mode में ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो डियर फ्रेंड, इस तरह से आप बड़ी आसानी से स्विचिंग कर सकते हैं Internet Explorer mode से Microsoft Edge में और Microsoft Edge से Internet Explorer mode में, ठीक है। तो डियर फ्रेंड, आज की वीडियो में हमने सीखा कि किस तरह से आप, ठीक है, Internet Explorer का यूज़ कर सकते हैं Microsoft Edge ब्राउज़र के अंदर। तो डियर फ्रेंड, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और वीडियो को अपने फ्रेंड्स सर्कल में ज़रूर शेयर करें ताकि आपके थ्रू वो भी इस फीचर्स का यूज़ करना सीख सकें। और अभी तक आपने हमारे Comuter Learning Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली और भी एडवांस वीडियोस आप एडवांस ऑप्शन और फीचर्स सीख सकें। Thank you for watching Computer Learning Channel on YouTube.